हेलो दोस्तों, आज हम लोग बनाएंगे सूजी का चीला, वो भी बिना दही का, और उसके साथ साथ एक स्पेशल सा डिप मैं दिखाऊंगी जो कि बहुत आसानी से आप कम समय में बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर एक जार ले लिया है मैंने, मिक्सी जार, और उसमें लेंगे ये सूजी, नॉर्मल वाला सूजी है, मतलब जो मार्केट में अवेलेबल आपको मिल जाए। दो कप मैंने यहाँ पे सूजी ले लिया है और इसे हम लोग ग्राइंड कर लेंगे। एक कटे हुए आलू मैंने ले लिया है और उसे भी उसी जार में डालेंगे। एक कटे हुए प्याज है और यहाँ पे कुछ करी पत्ता है जो कि मैं जार में ही डाल दूँगी और सभी को पीस करके हम लोग पेस्ट बनाएंगे और उसे भी हम लोग सूजी के साथ ही निकाल देंगे। फिर उसी जार को मैंने ले लिया है और थोड़े से अदरक लहसुन और एक हरी मिर्च मैंने लिया है। यहाँ पे आधा बीटरूट को मैंने टुकड़ों में काट लिया है और उसे भी जार में डाल देंगे। और यहाँ पे वन टीस्पून हमने ले लिया है सादा जीरा, वन टीस्पून काला जीरा है जिसे कलौंजी भी बोलते हैं, वन टीस्पून धनिया का पाउडर ले लिया है और आधा कप हमने यहाँ पे पानी ले लिया है जिससे कि पीस कर हम लोग इसे पेस्ट बना लेंगे और उसे भी हम लोग सूजी के साथ ही निकाल देंगे। आधा कप मैंने पानी भी डाल दिया है। यहाँ पे हम लोग टोटल डालेंगे तीन कप पानी और इसे मिक्स करेंगे। कंसिस्टेंसी आप देख पा रहे हैं, ऐसा कुछ होना चाहिए। और इसे अब हम लोग डालेंगे दो चम्मच चावल का आटा। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें वरना इसे स्किप भी कर सकते हैं। चावल का आटा डालने से क्या होता है कि जो चीला बनता है वो थोड़ा सा पतला और सॉफ्ट बनता है। अब इसमें डाल देंगे हम लोग नमक और सभी को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद इसे पाँच मिनट के लिए हम लोग ढक करके छोड़ देंगे। जब तक वहाँ पे पाँच मिनट रेस्ट ले रहा है तब तक हम लोग डिप की तैयारी करते हैं। ये भुना हुआ जो चना होता है या सत्तू, वो मैंने ले लिया है वन टेबल स्पून और वन टीस्पून हम लोग यहाँ पे गुड़ डाल देंगे, मतलब जिसे जगेरी भी बोलते हैं। और यहाँ पे थोड़े से अदरक लहसुन और थोड़ा सा यहाँ पे नारियल लिया है मैंने, ड्राई नारियल है जिसे कि मैं जार में ही डाल दूँगी। और ये हाफ लेमन है जो कि मैं यहाँ पे डाल दूँगी, उसमें वन टीस्पून जूस आप लोग ले सकते हैं, लेमन का जूस। और थोड़ा सा नमक हमने डाल दिया है, थोड़ा सा बीट नून डाल देंगे और आधा कप पानी के साथ इसे पेस्ट बनाएंगे। देखिए कितना परफेक्ट हम लोगों का डिप बन के तैयार हुआ है। ये बहुत ही यम्मी लगता है। और थोड़ा सा हमने भुना हुआ जीरा ऊपर से डाल दिया है, आपके पास नहीं हो तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं। बहुत ही परफेक्ट कंसिस्टेंसी बन के तैयार हुआ है डिप का। और इसे हम लोग अलग रख देंगे। यहाँ पे सूजी फूल चुका है, पाँच मिनट भी हो चुका है। और देखिए अब हम लोग चलते हैं बनाने तो थोड़ा सा हमने पैन को ग्रीस कर लिया है, नॉन स्टिक पैन है और इसमें ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। डेढ़ लैडल जो है मतलब कच्छुल जो है वो हमने फैला दिया है यहाँ पे। ये आसानी से कोई भी बना सकता है, इतना आसान है। और इसे दो मिनट के लिए हम लोग ढक देंगे। और दो मिनट के बाद देखिए ऊपर का पार्ट जो है काफ़ी ड्राई हो चुका है, मतलब कि ये पलटने के लिए तैयार है और इसे अब हम लोग पलट देंगे। cheela को मैं मीडियम फ्लेम में ही बना रही हूँ और पलट के फिर से हम लोग एक मिनट के लिए इसे ढक देंगे। एक मिनट हो चुके हैं। अब देखिए अच्छी तरीके से हमारा जो है बीट रूट या मसाले वगैरह अच्छी तरीके से कुक हो चुके हैं। अब इसे ओपन हम लोग थोड़ा सा ऐसे ही हिला हिला करके पका लेंगे cheela को। cheela हमारा बनके तैयार हो गया है। अब देखिए कितना सॉफ्ट और कितना यमी बनके तैयार हुआ है। तो दोस्तों रेसिपी अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, stay safe, stay healthy, bye bye.